तो अभी तक हम लोगों ने प्रोडक्ट पे जो GeM का अभी तक Syllabus हम लोगों ने कंप्लीट किया उसके बारे में एक ओवरव्यू कर लेता हूँ। फर्स्ट डे के लेक्चर में हम लोगों ने GeM के बारे में समझा, जो GeM क्या है ये देखा, GeM के रूल्स एंड रेगुलेशन क्या है, GeM के बेसिक टर्म्स क्या है, किस तरीके से परचेज होगा, GeM के बारे में थोड़ा इंट्रोडक्शन के तौर पे हम लोगों को जाना। ये हमारा फर्स्ट डे का लेक्चर हुआ। सेकेंड डे के लेक्चर में हम लोगों ने Registration, Seller का Registration देखा और फिर प्रोफाइल अपडेट, हम प्रोफाइल को कैसे अपडेट कर सकते हैं ये हम लोगों ने देखा। ITR, tax assessment, DO order, GST, ये सभी अपडेट करने का प्रोसेस हम लोगों ने देखा। फिर बाद में हम लोगों ने कॉजन मनी कैसे भरते हैं, कॉजन मनी भरने का तरीका हम लोगों ने देखा, जो हम कौन सा बैंक चूज करेंगे तो हमें क्या क्या फैसिलिटी मिलेगा, किस तरीके से हम वहां पे डिपॉजिट कर सकते हैं, कितना डिपॉजिट करना है ये भी हम लोगों ने वहां पे देखा। और फिर हम लोगों ने प्रोडक्ट पेयर करना देखा Q3 and Q4। Q3 के नॉर्म्स और Q4 के नॉर्म्स हमने बताए, कौन सा प्रोडक्ट विदाउट ऑथराइजेशन पेयर कर सकते हैं, कौन सा प्रोडक्ट को पेयर करने के लिए ऑथराइजेशन नंबर लगेगा, ये हम लोग अभी तक के Syllabus में देख लिए। अभी हम लोग Syllabus में प्रोडक्ट में ही नया और Clone देखेंगे, है ना। अभी इसके बाद हम लोग प्रोडक्ट नया डालना और प्रोडक्ट को Clone करना, ये दोनों चीजें हम लोग सीखेंगे, किस तरीके से नया प्रोडक्ट डालते हैं और Clone करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे, जब भी हम कोई नया प्रोडक्ट डालते हैं तो हमें उस प्रोडक्ट का इंफॉर्मेशन प्रॉपर होना चाहिए। यदि उस प्रोडक्ट का आपके पास इंफॉर्मेशन प्रॉपर नहीं रहा तो आपका प्रोडक्ट जो है बार बार GeM आपको रोक देगा। इसलिए जब भी कोई नया प्रोडक्ट डालो उस प्रोडक्ट का इंफॉर्मेशन आपके पास एकदम परफेक्ट होना चाहिए। जैसे कि इंफॉर्मेशन मतलब क्या, वो मैं बता देता हूँ। उस प्रोडक्ट का पूरा डिटेल्स आपके पास अवेलेबल होना चाहिए। बोलिए सर, क्या ले लूँ प्रोडक्ट, कोई भी आप लोग बताइए, ऐसा प्रोडक्ट बताइए जो सबको पता चले, सबके लिए वेल नोन हो।
सीलिंग फैन ले सकते हैं हम।
क्या sir?
Ceiling fan fan.
Ceiling fan, हाँ सीलिंग फैन ले सकते हैं। तो हम लोग Category देखते हैं, ये वॉल फैन है, table fan, wall mounted fan, ceiling fan, इसमें सभी है ना, ये Category है, इसमें सभी है। अलग से सीलिंग फैन का Category नहीं है, ये Category है जिसमें सब कुछ आ जाता है, तो ये Category में हम लोग लेंगे।
ये हमें Category पता चल गया। ओके, अभी इस Category में यदि मुझे सीलिंग फैन लेना है तो मुझे इस प्रोडक्ट के बारे में क्या इंफॉर्मेशन होना चाहिए, तो यहाँ का कोई भी एक प्रोडक्ट ओपन कर लो। अभी इस प्रोडक्ट का क्या क्या इंफॉर्मेशन होना चाहिए वो आपको यहाँ दिया हुआ है। आपका फोन का टाइप कैसा है, method of mounting of fan, type of fan motor, fan का साइज, आईएसआई मार्क है कि नहीं, टेस्ट रिपोर्ट है कि नहीं, वारंटी है कि नहीं। ये हो गया। ये जो पैरामीटर है इसको ही हम लोग गोल्डन पैरामीटर बोलते हैं। ये आपके पास होना चाहिए। और क्या होना चाहिए, उसके बाद ये जो स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है ये सब स्पेसिफिकेशन का भी आपके पास नॉलेज होना चाहिए। इसके जेनरिक क्या है, मोटर टाइप क्या है, क्लास वन 220 वोल्ट का है, कितने वोल्ट का है, ये आपके प्रोडक्ट, हम लोग ये एग्जाम्पल के तौर पे दे रहे हैं। तो आपका प्रोडक्ट का जो भी स्पेसिफिकेशन है इसके अकॉर्डिंगली होना चाहिए। मतलब यहाँ पे जो आपको दिया हुआ है ये सब आपको पता होना चाहिए जो आप प्रोडक्ट नया अपलोड करेंगे। ये हो गया पहला चीज। पहला हम लोगों ने Category पता किया, Category के बाद प्रोडक्ट में क्या-क्या इंफॉर्मेशन चाहिए ये पता किया। उसके बाद इस प्रोडक्ट का जो आप एमआरपी डालोगे, इस एमआरपी का कोई एक प्रूफ चाहिए। एमआरपी में क्या प्रूफ डाल सकते हो, प्रोडक्ट का ब्राउचर डाल सकते हो। देखो जो भी प्रूफ डालेंगे उस प्रूफ में क्या-क्या होना चाहिए। एमआरपी प्रूफ पे हम लोग सबसे पहले देखते हैं क्या-क्या प्रूफ लगता है। तो हमें जो प्रूफ लगता है मैं एक्सेल के सीट में आपको समझाता हूं। देखो प्रोडक्ट नया अपलोड करने के लिए यदि ये इंफॉर्मेशन प्रॉपर रहेगा तो जनरली आपका जो प्रोडक्ट है, नया प्रोडक्ट रिजेक्ट होने के चांसेस नहीं के बराबर होगा, है ना। NEW PRODUCT के लिए हम लोग बात कर रहे हैं यहाँ पे, NEW PRODUCT के लिए। NEW PRODUCT के लिए क्या-क्या चीजें लगती है। सबसे पहला लगता है एमआरपी डिक्लेरेशन। एक नंबर पे है एमआरपी डिक्लेरेशन। एमआरपी का एक आपको डिक्लेरेशन देना पड़ेगा, या एमआरपी प्रूफ बोलो। एमआरपी इसका जो डाल रहे हो उसका कितना है, एमआरपी का प्रूफ, ये पहला। दूसरा, प्रोडक्ट का स्पेसिफिकेशन का प्रूफ, प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशन के लिए प्रूफ देना पड़ेगा। और थर्ड आपको एक प्रूफ देना पड़ेगा, प्रोडक्ट के तीन फोटोज होनी चाहिए। अभी मैं हर एक का कंडीशन बताता हूँ क्या क्या चीजें रहेगा। एमआरपी में आप क्या क्या दे सकते हो, ब्राउचर दे सकते हो, है ना। ब्राउचर मतलब पता है आप लोगों को, कैटलॉग जो बोलते हो, है ना। और ओईएम के लेटर हेड में लिखा हुआ भी चलेगा। ओईएम के लेटर हेड में यदि एमआरपी का लिखा है तो भी ये प्रूफ चल जाएगा। गवर्नमेंट के कोई ऑर्डर कॉपी जहां पे एमआरपी है ऐसा भी चल जाएगा।
ओके, ओईएम यदि अपने लेटर हेड में लिख के देता है तो भी चल जाएगा, या प्रोडक्ट का फोटो जहां पे एमआरपी लिखा रहता है, प्रोडक्ट के फोटो एमआरपी वाला, है ना। प्रोडक्ट के देखो बहुत सारे प्रोडक्ट जब आप खरीदते हो तो उस प्रोडक्ट के फोटो में एमआरपी लिखा रहता है, प्रोडक्ट के ऊपर ही एमआरपी लिखा रहता है, वो भी चल जाएगा। या फिर GST इनवॉइस, ये वाला कौन सा रहेगा, सेल वाला, ना कि परचेज। यहाँ पे इसमें जो भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड करोगे, है ना, जो भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड करोगे इसमें, उसमें क्या होना चाहिए, उसमें मॉडल नंबर, प्रोडक्ट का नाम और एमआरपी, ये तीन चीजें होनी ही चाहिए, है ना। एमआरपी के प्रूफ में जो भी आप चीजें अपलोड करोगे उसमें तीन चीजें होनी चाहिए। क्या क्या, प्रोडक्ट का मॉडल नंबर, है ना, प्रोडक्ट का नाम और एमआरपी। जो भी डॉक्यूमेंट्स आपका अपलोड होगा उसमें ये सब चीज होना चाहिए। ये हो गया एमआरपी का प्रूफ। आते हैं स्पेसिफिकेशन में क्या क्या दे सकते हैं। BIS लाइसेंस दे सकते हैं, यदि आपके पास BIS का लाइसेंस है उस प्रोडक्ट का, वो हम प्रूफ के तौर पे अपलोड कर सकते हैं। या फिर हम लोग इस पे ओईएम का ऑथराइजेशन का कॉपी भी अपलोड कर सकते हैं। ओईएम का ऑथराइजेशन ये हमारा प्रोडक्ट में हम लोग अपलोड कर सकते हैं। GST का इनवॉइस जो हमारा सेल का था सेम, और हमारा प्रोडक्ट का ब्राउचर, इसमें से कोई भी डॉक्यूमेंट्स हम लोग स्पेसिफिकेशन के तौर पे अपलोड कर सकते हैं। फोटोज, तीन फोटो लगेगा। तीन फोटो में कंडीशन क्या है, बैकग्राउंड जो है वो व्हाइट रहेगा, बैकग्राउंड व्हाइट होना चाहिए, ये हो गया पहला कंडीशन। कोई ह्यूमन नहीं होना चाहिए फोटो में, कोई ह्यूमन नहीं होना चाहिए, कोई आदमी मॉडल के साथ नहीं चाहिए, विदाउट एनी मॉडल होना चाहिए, कोई ह्यूमन नहीं होना चाहिए फोटो में। और प्रोडक्ट का फोटो एज, उसमें प्रोडक्ट के फोटो में प्रोडक्ट एज पर स्पेसिफिकेशन होना चाहिए, जैसा स्पेसिफिकेशन में बोला गया वैसा होना चाहिए, जैसा आपने स्पेसिफिकेशन दिया है प्रोडक्ट का, सेम प्रोडक्ट का फोटो होना चाहिए, प्रोडक्ट एज पर स्पेसिफिकेशन। और कोशिश करो कि प्रोडक्ट में, उस प्रोडक्ट में ब्रांड लिखा हो। इतने चीजें आपको ध्यान रखना है नया प्रोडक्ट में। यदि इतना सब चीजें आपको पता रह गया आपके पास, इसमें से हम यहाँ पे जो प्रूफ बोल रहे हैं इसमें से कोई एक लगेगा, है ना, सब नहीं। Any one, any one ये भी रहेगा एनी वन, और इसमें जो भी चीजें हैं सबको आपको फॉलो करना पड़ेगा। तीन फोटोज तो बोल दिया हूं, ये तो लगेगा, पर इसमें आपको ये सब चीजें को फॉलो करना पड़ेगा। ये सब चीज आपको पता होना चाहिए। पहला, प्रोडक्ट किस कैटेगरी से बिलोंग करता है और उसका स्पेसिफिकेशन का प्रॉपर इंफॉर्मेशन, और साथ में ये सब चीजें। यदि इसमें से आपके पास कोई भी प्रूफ है, इसमें से सभी डिटेल्स आपके पास अवेलेबल है, तो आपका प्रोडक्ट रिजेक्ट होने के चांसेस बहुत ही कम है। पर हो सकता है कुछ GeM में कभी-कभी सब कुछ होने के बाद भी रिजेक्ट कर देता है, तो आप उसको फिर से अपलोड कर पाएंगे और फिर वो अप्रूवल हो जाएगा। मतलब अप्रूवल हो जाएगा, थोड़ा टाइम बीइंग कंज्यूम, थोड़ा टाइम लग सकता है। जैसे दो दिन की बात कर रहे थे हम लोग, तो ये दो दिन की जगह चार दिन हो सकता है। जब हम लोग पेयर करते थे तो पेयर करते वक्त अपने को अप्रूवल के लिए कितना टाइम लगता था? कभी एक मिनट में भी अप्रूवल हुआ है और कभी छह घंटे भी लगते थे। इसका अप्रूवल का प्रोसेस कितना है? इसका भी approval one days to six days का अप्रूवल टाइम है। छह दिन तक भी अप्रूवल लग सकता है, सिक्स या सेवन डेज बोल लो, सेवन डेज तक अप्रूवल। मैक्सिमम जो टाइम है वो सात दिन का वर्किंग डेज है, साथ में सिक्स ही है, उनको सिक्स है वो, सिक्स वर्किंग डेज का टाइम लग सकता है। यदि आपने बिड नंबर डाला तो विद इन ए टू डेज आपका प्रोडक्ट अप्रूवल जाएगा। यदि बिड नंबर नहीं डाला तो ये छह दिन तक भी जा सकता है। ये पूरा आपको ध्यान रखना पड़ेगा नया प्रोडक्ट अपलोड करते वक्त। हाँ, पायल सर, पायल सिंह बोलिए, आपका क्या डाउट्स है?
Sir B I S licence क्या है सर?
हाँ, BIS एक लाइसेंस होता है प्रोडक्ट के ऊपर, आपको BIS bureau of Indian standard बोलते हैं, वो एक लाइसेंस होता है, वो लाइसेंस आपके पास होना चाहिए।
B I B I S licence sir. ओके तो सर ये ऑनलाइन बनता है कैसे होता है सर इसका कुछ?
आप वो सर, हमने आपको फर्स्ट डे के क्लास में बोला था कि हम लोग कोई लाइसेंस बनाने के बारे में यहाँ पे कोई डिस्कशन नहीं करेंगे। वहाँ कोई भी कंसल्टेंट देख लो और वहां से उसको बोलो BIS लाइसेंस चाहिए, आईएसओ चाहिए, कोई भी लाइसेंस, बहुत सारे लाइसेंस लगने वाले हैं यहाँ पे।
ओके ओके thanks.
तो जो भी लाइसेंस आपके काम के रिगार्डिंग है वो आप उनसे डिस्कशन करो।
Okay sir ये मैंडेटरी होता है या कैसे होता है सर?
मैंने क्या बोला, इसमें से कोई भी एक प्रूफ लगे, तो कोई भी एक होना चाहिए।
अच्छा
सुनो सुनो।
ठीक है ठीक।
पुरोहित सर
ये GST इनवॉइस सेल में एमआरपी लिखा हुआ आता है क्या?
क्या बोले सर?
आपने देखा ना GST इनवॉइस सेल का भी चलेगा इसमें से, तो उसमें एमआर GST की इनवॉइस में एमआरपी का कुछ ऑप्शन तो होता नहीं है सर?
हाँ हाँ, नहीं मैं वही बोला, यदि एमआरपी नहीं है तो नहीं चलेगा।
मैंने क्या बोला, जो भी प्रूफ देंगे उसमें ये सब होना चाहिए, कोई भी प्रूफ दो आप,
अच्छा ये एमआरपी होना चाहिए उसके अंदर लिखा हुआ।
होना सभी होना चाहिए, एक नहीं में। मॉडल नंबर, प्रोडक्ट का नाम और एमआरपी, ये तीनों चीज होनी चाहिए, तो ही वो वैलिड प्रूफ होगा, नहीं तो वो प्रूफ नहीं चलेगा।
और गवर्नमेंट ऑर्डर कॉपी में भी ये तीनों चाहिए मतलब आपने कहा।
जो भी आप प्रूफ अपलोड करेंगे इसमें सभी चीजें होनी चाहिए, मेंशन होना चाहिए,
अच्छा उसमें मेंशन होना चाहिए। अच्छा उसके बिना नहीं होगा।
नहीं होगा।
ठीक है।
अभिमन्यु सर,
सर ये जो GST इनवॉइस की कॉपी आपने बताया, ये मान लीजिए जैसे अभी फैन का एग्जांपल है, तो फैन जो हमने परचेज किया है,
ये सॉरी, ये सेल का डाल दिया, ये परचेज होना चाहिए, सॉरी ये गलती हो गई,
परचेज होना, वही मैं वही कह रहा हूँ सर।
ये परचेज होना चाहिए, सेल डाल दिया मैंने, परचेज इनवॉइस। हाँ बोलिए।
ओके ओके सर, अगर परचेज में सर एमआरपी है और स्पेसिफिकेशन का प्रूफ है तो हम नया प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं, वो चल जाएगा, या ब्रोशर भी।
हाँ तो मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोला, इसमें से कोई भी एक प्रूफ आपको चाहिए,
ठीक है सर,
कोई भी एक प्रूफ अरेंज करो।
ठीक है सर, ठीक है सर,
हाँ
ओके।
साहू सर बोलिए।
Sir good evening. Sir actually मैंने सुना नहीं था पहले से, तो मैं बोल रहा था सर, जब हम नया प्रोडक्ट मतलब बना रहे जो मार्केट में अवेलेबल नहीं है,
Good evening. हाँ। हाँ। हाँ,
उसके लिए ये सब चाहिए ना,
ये सब चाहिए, बराबर,
नया प्रोडक्ट बनाने के लिए।
नया PRODUCT UPLOAD करने के लिए।
हाँ ठीक है।
ठीक है, चलो तो फिर हम यहाँ पे, हमारे पास भी कोई प्रूफ नहीं है, फिर भी मैं आपको यहाँ पे प्रूफ बनाने का तरीका भी बताऊँगा, पर प्रॉपर प्रूफ होना चाहिए तो अप्रूवल होगा। यदि प्रूफ में थोड़ा भी इधर का उधर हुआ तो अप्रूवल नहीं होगा। ठीक है, चलिए तो एक हम लोग प्रोडक्ट ले लेते हैं, तो हम लोग इसी कैटेगरी में ले लेते हैं। इस कैटेगरी में मुझे फैन का बनाना है। पहले तो मुझे ये चेक करना पड़ेगा कौन सा कंपनी का लूं, बताओ आप बताएँगे मैं कौन से कंपनी का ले लूं।
बजाज।
हम्म, बजाज का। पहले वो चेक करना पड़ेगा, जो भी कंपनी का है वो ओईएम नहीं होना चाहिए, क्योंकि फिर वो तो ओईएम
क्रॉम्पटन।
अनब्रांडेड लो ना,
अप्रूवल के बाद चला जाएगा, है ना। कौन सा ब्रांड?
अनब्रांडेड, कोई ब्रांड नहीं।
अनब्रांड ले लूं, ओके चलेगा, हाँ चलेगा, कोई ब्रांड भी बोल सकते हो, अनब्रांडेड, जैसा आप बोलेंगे वैसा ले लूँगा।
हाँ वो बेटर रहेगा ना। अनब्रांडेड का समझ में आ जाएगा।
तो ये पहला तो क्यू थ्री का, हाँ देखो 56 प्रोडक्ट अवेलेबल है अनब्रांडेड। चलो तो अनब्रांडेड में लेना है अपने को, इस कैटेगरी में प्रोडक्ट लेना है। या फिर यदि आप कोई ब्रांड का लोगे तो पहले वो ब्रांड को खोल लेना और इसमें देखने का ये रीसेलर और कैटलॉग नॉट वेरीफाइड है क्या, तो ही ये ब्रांड का प्रोडक्ट आप नया अपलोड कर सकते हो। ये चेक कर लोगे। Catalogue product add new offering.
इस Category में हमें प्रोडक्ट लेना है। Category का नाम पता चल गया मुझे, ब्रांड मुझे क्या है वो मैंने चेक कर लिया है। ये का GeM को ये प्रॉब्लम मॉर्निंग से ही आ रहा है। समथिंग वेंट रॉन्ग। तो इलेक्ट्रिक सीलिंग फैन भी अलग से है, देखो और एक Category है सीलिंग, यहाँ पर भी और एक सीलिंग, बहुत सारे Category है। तो इलेक्ट्रिक सीलिंग फैन वर्जन, वहां पे तो Category दिखाई नहीं रहा था ये सब। क्यों Category लेने देना, GeM का कोई प्रॉब्लम आज चालू है। Catalogue product add new offering, नहीं नहीं आ रहा है। दूसरे Category में एक बार चेक करूं, wall fan, electric ceiling type fan, इस Category में ले रहा है क्या? हम्म, नहीं ले रहा है। नहीं, सभी का सेम प्रॉब्लम आने वाला है। और एक बार ट्राई करते हैं। GeM में ये प्रॉब्लम आ रहा था मॉर्निंग से, मतलब आफ्टरनून के बाद से।
हम्म। नहीं, कोई GeM पे ही कोई प्रॉब्लम है, इसके वजह से नहीं हो रहा है। ठीक है, ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट होने के बाद हम लोग देख लेंगे। GeM के सर्वर का कोई प्रॉब्लम है, मैं आपको बाद में ये बता दूंगा कैसे कैटलॉग नया बनाते हैं और प्रूफ नहीं रहा तो प्रूफ बनाते कैसे हैं ये भी मैं बताऊंगा। यदि आपके पास कभी किसी चीज का प्रूफ का प्रॉब्लम रहा तो उसको आप किस तरीके से बना सकते हैं। हाँ, ईमानदार इनामदार सर, साहिल सर बोलिए।
हाँ सर जी, ये जो आप बार बार रिकॉर्ड कर रहे हो ना वीडियो, तो ये वीडियो हम लोग को उसमें डाल दो ना, मतलब अभी कैसे लाइव सेशन में हम लोग जो देख रहे हैं, फिर जब इसको रिकॉर्डेड देखेंगे और कुछ क्यूरी रही तो हम लोग पॉज करके उसको आगे बढ़ा के कर ले।
हाँ। है ना, रिकॉर्डेड सेशन ऐप पे डाल दिया हो ना, सब लोगों को एक्सेस मिला है।
ऐप पे डाले हो?
हाँ।
अच्छा सॉरी सर, मैं चेक नहीं किया, मुझे ऐड किया उसमें।
अब ये तो आप मुझे नहीं पता, आपको पता होगा।
अच्छा मैं चेक कर लेता हूँ सर।
तो किसको ऐड।
Okay sir.